हेलो बच्चो कैसे हो बढ़िया आप बढ़िया तो मैं भी बढ़िया तो देखो बच्चो आज हमें क्या पढ़ाई करनी है आज है बटे हमारे पास क्लास 12 का मल्टीपल चॉइस क्योस्टिन्स का वीडियो नमबर 10 तो बटे ये क्लास 12 का बहु विकल्पिय प्रस्नों का दस्वा वीडियो है और इससे पहले 9 वीडियो आपको प्ले लिस्ट में भी मिल जाएंगे नीचे डिस्क्रप्शन में भी मिल जाएंगे और कुछ समय बाद आई बटन में भी लिंक आ जाएगा जहां आप मल्टीपल क्योंस के सभी यूनिट के वीडियो को देख सकते हो और समझ सकते हो जो बोर्ड एक्जाम में आपकी बहुत जादे हल्प करेंगे इसी के साथ आपको नीचे डिस्क्रप्शन में PDF नोट का लिंक भी मिल जाएगा और आप PDF नोट के लिए टेलीग्राम पर भी सर्च कर सकते हो KMD सहरनपूर तो देखते हैं आज हमें कौन से चैप्टर के MCQ करने हैं तो आज हमारे पास है पी ब्लॉक तत्वों से संबंधित MCQ और कल भी हमने पी ब्लॉक तत्वों के multiple choice questions किये थे और आज भी हमारे पास पी ब्लॉक तत्वों से संबंधित कुछ multiple choice questions है जो बहुत important ह बोर्ड एक्जाम के लिए ठीक है बैटे बस आपको एक बात ध्यान रखना है कि चैट बॉक्स में अपने उत्तर लगातार लिखते जाने हैं और देखना है कि दूसरे बच्चे क्या उत्तर लिख रहे हैं ठीक है सभी बच्चों का बहुत-बहुत स्वागत है और आप आपकी स्ट्रीम पर देखो जरा और एक बात का ध्यान रखो कि हमने 28 नवंबर को 12th क्लास का सेलेबस कम्क्लीट कर दिया था NCRT के एकॉर्डिंग जिसमें NCRT के लगभक सारे टॉपिक्स को क्लियर किया गया था और हर एक उधारन को हर एक पठ्थे नहित प्रस्न को और हर एक अभ्यास प्रस्न को क्लियर कर दिया गया है आप प्ले लिस्ट में जाकर 12th क्लास का पूरा सेलेबस पढ़ सकते हो और अपने नोट्स भी मना सकते हो जो आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएंगे और टेली ग्राम पर भी मिल जाएंगे ठीक है बिटे तो देखते हैं पी बलोक तत्वों का एम सी की उसका पहला की option आपकी स्क्रीन पर है देखो निम्न में से कौन से तत्वों का यूगम समान वर्ग में रखा गया है कौन से तत्व का युगम समान वर्ग में रखा गया है आप्शन A तत्व जिनका परमाणू संख्या 17 और 38 है B में कहा है परमाणू संख्या 20 और 40 है C में कहा गया है परमाणू संख्या 17 और 33 है D में कहा गया है परमाणू संख्या 17 और 35 है इन मेंसे कौण से तत्वों को समान वर्ग में रखा गया है दो option में 17 आ रहा है देखो मैं आपको बताता हूँ कि पहला question है यदि आप group number 17 की बाद करते हो यानि सत्रवे वर्ग की यदि आप बाद करते हो तो सत्रवे वर्ग में कौन-कौन से तत्वों को रखा गया है सत्रवे वर्ग में रखे गई है F, C, L, B, R, I, A, T ये तो याद है न सब की सत्रवे वर्ग में इन तत्वों को रखा गया है और इनके परमानु करमांग की या परमानु संख्य भी आप कह सकते हो यह होते हैं 9, 17, 35 इसका 9 होता है इसका 17 होता है इसका 35 होता है और आयोडीन का कितना होता है तरहपन और इसका होता है 85 तो यह इनके परमानु करमांग है तो आप जो आपका ओप्सन है उस ओप्सन में दे जिनकी परमाणू संख्या 17 और 35 तो पहले का सही उत्तर क्या होगा पहले का सही उत्तर क्या है डी है दूसरा के उस्चन आपकी स्क्रीन पर देखो जड़ा दूसरा के उस्चन वह तत्वी जिसकी विद्जू तरिनात्मक्ता सबसे अधीक है बहुत इंपॉर्टेंट के उसे एक्जाम में जरूर आएगा दियान रखना है आपको बिल्कुल आएगा वह तत्व जिसकी विद्जु तरिनात्मक ता सबसे अधीक है बताओ जल्दी जल्दी उत्तर बताओ ये तो सब के याद है क्यों बहुत आसान सा क्यों से लगा दिया वेटे उत्तर सबसे अधीक सबसे अधीक विद्जु तरिनात्मक ता होता है फ्लोरीन उसके बाद हम बात करते हैं क्या है विद्जु तरिनात्मक ता सही क्रम बताओ आपको वैसे तो पता होगा कि किसी भी वर्ग में उपर से निश्चे जाने पर विद्जु तरिनात्मक ता पुछा है इलेक्ट्रोन बंदूता हेलोजन की इलेक्ट्रोन बंदूता का सही क्रम क्या है हेलोजन की इलेक्ट्रोन बंदूता का सही क्रम बताना है यदि आप हेलोजन की इलेक्ट्रोन बंदूता का सही क्रम देखते हो तो नॉर्मली किसी भी वर्ग की यदि हम बात करें तो इलेक्ट्रोन बंदूता उपर स प्लोरीन का साइज जरूरत से जादे छोटा है तो उसके जो पी इलेक्ट्रों से उनके बीच परती कर्शन अधिक लगता है इसलिए बाहर से आने वाला इलेक्ट्रों उतना जादे खिचाओ मैसूस नहीं कर पाता है नाभीक के परती थोड़ा ध्यान से समझना पड़ेगा आपको पता है कि यदि हम इलेक्ट्रों बंधूता की बात करते हैं तो इलेक्ट्रों बंधूता का सही करम क्या होना चाहिए वैसे तो नॉर्मली तो ऐसा होना चाहिए यानि सरसे जादे इलेक्ट्रों बंधूता फ्लोरीन की फिर क्लोरीन की फिर ब्रॉमेन की फिर आयोडीन की होनी चाहिए पर ऐसा होता तो नहीं है यह तो गलत है क्यों है गलत क्योंकि फ्लोरीन का साइट छोटा है और फ्लोरीन का साइट छोटा है तो इसके जो पी इलेक् जब पास पास आएंगे तो सेम चार्ज एक दूसरे को रिपैल करेगा या नहीं करेगा उनके बीच परतिकर्षन अधिक लगता है और जब पी एलेक्ट्रों के बीच ज्यादे परतिकर्षन लगेगा तो बाहर से आने वाले इलेक्ट्रों को नाभीक की तरफ उतना घिचाव तो महसूस नहीं होने का यानि इलेक्ट्रोन बंधूता कम हो जाएगी कोई भी परमाणू का नाभिक इलेक्ट्रोन को जितने आकर्षन बल से बांध ही रखता है उसे कहते हैं इलेक्ट्रोन बंधूता या बाहर से आने वाला इलेक्ट्रोन जब परमाणू की कख्षा में एं से जाद है क्योंकि साइज इसका जुरुत से च्छोटा है इसलिए इस क्रम में आप पहले नंबर पे इसे रखोगे पहले नंबर पे यानि सबसे जादे electron बंदूता किसी होती है CL की होती है तो सबसे जदे electron बंदूता इस निसान को आप ऐसा बनाओगे ऐसा अब देख लो कौन सा उटतर है आपका अब यह हमारा सही हो गया है सबसे जदे electron बंदूता CL की है क्यों है मैंने कारण आपको इस पस्थ कर दिया सब्सक्राइब चार पर आपकी प्रिंग बंदुता कि सब्सेज़ धींग शुटिकर बंदूता क्लोरीन की क्लोरीन पहले नंबर पे है तो इलेक्ट्रोन बंदूता सबसे ज़्यादे किसकी होती है क्लोरीन की तो चोथे का सही उत्तर क्या होगा ती होगा फॉर्थ का सही उत्तर है सी अब आते हैं क्योंसे नंबर पांच पर आपकी स्ट्रीन पर जल्दी रेखो क्लोरीन का प्रबलतम आक्सी अइसिड है आक्सी अमल है आक्सी अलो 2, आक्सी अलो 4, हो छी अलो 3 क्योशन नम्बर 5 बहुत बढ़िया क्योशन है सबसे ज़्यादे श्ट्रोंग आक्सी असिड कौन सा है इनमें से आक्सन ए दे रखा है हो rust हो तू Option B दे रखा है F-C-L-O-4 H-C-L-O-4 Option C दे रखा है क्या दे रखा है C? HO-C-L HO-C-L Option D दे रखा है D क्या है? F-C-L-O-3 H-C-L-O-3 सबसे ज़्यादे strong oxy acid कौन सा है देखो मैं बताता हूँ सबसे ज़्यादे strong oxy acid वो होता है जिसमें oxidation number सबसे ज़्यादे हो ठीक है? जिसमें chlorine का oxidation number सबसे ज़्यादे होगा वो सबसे ज़्यादे strong acid होगा देखो यहाँ देखो चलो oxygen की oxygen संख्या होती है minus 2 hydrogen की होती है plus 1 जरा ध्यान से देखना पर यह 2 है 2 दुनी 4 minus के 4 और plus का 1 minus के 3 minus के 3 को खतम करने के लिए CL का oxidation number हुआ plus 3 तो CL का oxygen संख्या उपर लिख लो या निच्चे यहीगी बात है CL का oxygen संख्या है plus 3 है यहाँ देखो आप hydrogen का oxygen संख्या plus 1 होता है oxygen का minus के 2 होता है तो 4 दुनी 8 minus के 8 और plus का 1 minus के 7 को खतम करने के लिए CL का oxygen संख्या plus 7 होगा HO CL को यदि आप देखोगे तो H का oxidation number plus 1 होता है और oxygen का होता है minus के 2 तो minus का 2 और plus का 1 minus का कितना बचेगा 1 बचेगा और minus के 1 को खतम करने के लिए CL का oxygen संख्या या कितना हो जाएगा plus 1 हो जाएगा अब देखते हैं SCLO 3 को SCLO 3 में H का plus 1 होता है और O का होता है minus के 2 तो यह हो जाएगा 3 तुनी 6 minus के 6 और plus का 1 minus के 5 minus के 5 को खतम करने के लिए plus का 5 अब देखो आप आप यहाँ देखते हो CL का oxidation number क्या है plus 3 है यहां plus 7 है यहां plus 1 है यहां plus 5 है तो सबसे जादे strong acid यह होगा जहां CL का जिसमें oxygen संख्या सबसे जादे आई है CL की ध्यान रखना है इस तीज को बहुत important question है कि क्या है SCLO4 SCLO4 कौन सा option है B तो पांचवे का सही उत्तर क्या होगा B होगा पांचवे का सही उत्तर होगा B अब आते हैं question number 6 पर 6 है निम्न में से कौन सा कसन सही है एन नो टू नाइत्रीक अंभल का एन हाइडाइड है ती यो फार्मी का मिलका एन हाइड़ाइड है चिएल 2-0-3 हॉईपोल प्रकलोरी का एम हैड़ाइड है तो च्छटे का लगाव आप उत्तर जल्दी से न हाइड्राइड एन हाइड्राइड का मतलब जिसमें से पानी को निकाल दिया गया हो तो एन्हाइडराइड बन जाता है जिसे आपको एन्हाइडराइड मैंने और्गेनिक केमिस्ट्री में पढ़ाए दें तो इन्होंने पूछा है कि कौन सा कथन सही है छटा जोसिन लगा दिया उत्तर छटे का सही उत्तर होगा डी अब क्यों होगा देख लो मैं बताता हूँ आपको छटे का सही उत्तर डी क्यों होगा आपके पास जो है यदि आप C2O7 को देखते हो ना क्लोरीन हेटा ओकसाइड को यदि इसमें आप पानी बिलाओगे C2O यानि इससा जलब गटन करोगे या जल के साथ इसकी करिया करोगे तो दो बनते हैं C2O4 अब जड़ा ध्यान से देख लो आप C2O4 दो बनते हैं यानि यदि आप 2C2O4 को लेकर उसे गरम करोगे तो उसमें से पानी निकल जाएगा इसका मतलब यह है कि C2O4 option D को देखो जड़ा option D का है CL2O7 पर कलोरी कमल का एन हाइडराइड है यानि CL2O7 जो है वो पर कलोरी कमल में से पानी निकलने के बाद सेस बचता है इसलिए हमारा option D सही है ठीक है बेटे ध्यान से समझ लो इस चीज़ को एन हाइडराइड का मतलब जिस पानी निकलने के बाद जो बचता है उसे आप एन हाइडराइड कह सकते हो इस में से पानी निकलने के बाद ये बचेगा ठीक है आपको पता है ना एन हाइडराइड का मतलब क्या है देख से हैं कि उस्टे नंबर सात्वा साथवा के उसके न आपकी इस स्क्रीन पर देखो ज़रा में वायू मंडल में तो तो इन चार ओप्सन में से छाटना है आपको कभी आप वैसे ही लिख दो सिद्धा नाइट्रोजन गैस नाइट्रोजन गैस हाँ वायू मंडल में सबसे जादे है पर इन चारों में से कौन सी सबसे जादे है हीलियम नियोन आरगन क्रिप्तन बताओ जल्दी से उतर लिखो साथ वेगा लिख दिया आपने उतर सबसे जादे मातरा में वायू मंडल में पाए जानी वाली गैस होती है आरगन तो साथ वे का C है आप ध्यान रखोगे सबसे जादे मातरा में पाई जाने वाली गैस क्या है औरगन है ठीक है इन चारो गैसों में से क्योस्टन नम्बर आठ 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 आठे वे आठ वा क्योस्टन देखो हीलियम गैस का मुख्षे स्रोत है बताओ हीलियम का स्रोत क्या है ये तो याद करने वाले क्यों से ने हीलियम का स्रोत वायू है प्राकर्ति गैस है समुदरी जले रेडियो एक्टिव खनीज है बताओ वायू याइनों के टायरों में हीलियम के भरे जाने का कारण है अथ्वा गुबारों में हाइडोजन के इस्थान पर हीलियम भरी जाती है क्यों कि क्यों भरी जाती है यह सबसे हल्की अक्रिय गैस है यह हवा से बहुत हल्की तथा एज्वलन सील गैस है यह वाईओ यह बहुत कम ताप परदान करती है D.वुप्रोफ्ट में से कोई नहीं बताओ आप हाइड्रोजन के इस्ठान पर हीलियम गेस का क्यों प्रयोग करते हो सही उत्तर क्या है भई यदि हाइड्रोजन भी हल्की है हिलियम भी हल्की है मालो एक बच्चे ने गुबारा बरवाया, हाइडरोजन गैस का, और वो मम्मी के पास अपनी किचन में चला गया, तो यदि वो अपनी मम्मी के पास, अपनी मा के पास किचन में गया, और वहाँ उसने जलते हुए गैस पर, या चूले पर उस गुबारे को लेके चला गया, हाड्रोजन गैस quantity बहुत कथरणाक है हलागी हाडोजन से गुबारा उड़ेंगा तो इसलिए हम किसका प्रेयोग करते हेलियम का तो इसका सही उतर है नोवे का सही उतर है यह हवासे बहुत हल्की ति तिफा एज वलंसीलीजी existsey हवासे ल्की तो दो δो महीं है तो नोवे का सही उतर क्या है भी है हवासे हल्की तो hydrogen भी इन हीलियम भी है पर hydrogen जोलंसील suppresset है या ग Papik अब देखो चौसे नमबर 10 को देखो ज़रा इस फ्रीन पर आपकी जल्दी से उत्तर दो गहरे समुद्र गहरे समुद्री गोता को रोके सांस लेने में प्रियोग में आने वाली ऑक्सिजन में नाइट्रोजन की जगह प्रियुक्त होने वाली गैस है बताओ ऑक्सिजन के साथ नाइट्रोजन ना मिलाकर ऑक्सिजन के साथ कौन सी गैस मिलाई जाती है याद करने वाला क्सिजन है ये बताओ ऑक्सिजन के साथ नाइट्रोजन ना मिलाकर कौन सी गैस मिलाई जाती है Xenon, Crepton, Neon, Helium कौन सी मिलाई जाती है? Helium मिलाई जाती है तो दस्वे का सही उत्तर D है अब देखते हैं 11 के Option 11 के Option देख खुजरा आपकी स्क्रीन पर 11 के Option 11 के Option है कोहरे को भेदने वाले लेंप में प्रियूप्त गैस है Neon, Helium, Nitrogen, Argon कौन सी गैस प्रियोग करते हैं कोहरे को भेदने के लिए जो Fog Lamps होते हैं जो आपकी गाड़ी की लाइट है होती है Fog के समय, कोहरे के समय, धुंद के समय Special Color की लाइट हम यूज करते हैं वो लाइट कौन सी होती है? Neon की होती है, Helium की, Nitrogen की, Argon की कौन सी होती है, ग्यारवा क्यों सिन ग्यारवे का सही उत्तर क्या है, बताओ वे Light होती है, लिख दी आपने उत्तर वे Light होती है, Neon की तो ग्यारवे का सही उत्तर ए है Red Color की Light होती है, आपको पता है भहतिक विज्ञान में भी आप पढ़ते हो की Red Color का तरंग दैधरिय सबसे जादे होता है जिस प्रकास का तरंग दैधरिय जितना जादे होता है वो प्रकास उतना कम विचलित होता है व्यान रखना इस चीज़ का उसमें विचलन उतना कम होगा उसका वेग उतना ही जादे होगा उसकी आवरती कम होगी क्योंकि तरंग दैधरी और आवरती एक दूसरे के व्यूत क्रमान उपाती होते हैं ऐसा आपने भौतिक विज्ञान में जरूर पड़ा होगा तो लाल रंग की लाइट होती है नियोन की और यह प्रियोग की जाती है कोहरे को भेदने के लिए अब बारवा क्योंसरे आपकी स्क्रीन पर आते हुए जल्दी तो उत्तर लिखो बारवे का जीनोन का कौन सा फ्लोराइड एस अंभव है जीनोन का कौन सा फ्लोराइड एस अंभव है उप्शन A, S, E, F2, B, S, E, F3, Option C, X, E, F4, Option D, S, C, F, C कोन सा फ्लोराइड एस अंभव है जीनोन का याद कर लेना इस क्योंसरे को बिल्कुल पक का याद कर लेना बताओ सही उत्तर क्या है बारवे का X, E, F3 क्या है S, E, F3 तो बारवे का सही उत्तर है B यहां लिखते हैं हम, यहां लिख देता हूं चलो, बारवे का सही उत्तर क्या है, b है, question number 13 पे आ जाओ ज़रہ, आप की स्क्रीन पर, तेरवा के option है अधिक्तम योगिक बनाने वाली अक्रिय गैस है अधिक्तम योगिक बनाने वाली अक्रिय गैस है अत्वा सबसे अधिक क्रियासील निस्क्रिय गैस है जो सबसे अधिक क्रियासील होगी वही तो अधिक्तम योगिक बनाएगी X-C-A-R-N-E-H-E बताओ कौन सी गैस है जो सबसे जादे योगिक बनाती है लिख दिया आपने उत्तर बेटे तेरवे का सही उत्तर है तेरवे का सही उत्तर है A, जीनोन गैस सबसे जादे योगिक बनाती है कौन सी गैस जीनोन क्यों बनाती है क्योंकि इसका ianon विभव बाकी सब अकरिय गैसों से कम है xenon का ianon विभव कम होता है बाकी सब अकरिय गैसों से इसलिए इसमें से elastron आसानी से निकल जाता है ठीक है अब क्योशन नंबर चौधा आपकी string पर देखो जिरा xcf-4 में xc परमाणू का संकरण है XEF4 में XEF4 में XEF4 देखो जरा Xenon Xenon ने चार बॉंड दो बनाई कि इसके साथ चार बॉंड बनाई इसके साथ फुलोरीन के साथ ये बनाए चार बॉंड फुलोरीन के साथ और बाहरी कक्सा में आठ इलेक्ट्रोन होते हैं, आठ में से चार तो गए बॉंड बनाने में, चार इलेक्ट्रोन बचे हैं, चलो मैं ऐसे दिखा देता हूँ, इसका structure मैंने वास्तविक नहीं बनाया है, नॉर्मली मैं आपको समझाने के लिए बना रहा हूँ, चार तो हैं सिंगल और दो हैं लॉन पेयर, यानि एकाती इलेक्ट्रोन यहूँ, तो मुझे यह बताओ सिंगमा बॉंड कितने हैं इसके पास, सिंगमा बॉंड कितने हैं, एक दो, सिंगल बॉंड तो सारे सिंगमा ही होते हैं, आपको पता है ना, आपको पता है, यदि कहीं सिंगल एक दो तीन चार चार बनाएं सिग्मा बॉंड और इसके पास लॉन पेर कितने हैं एकाफी इलेक्टरोन यूगम कितने हैं जिनौन के पास कितने हैं एक तो यूगम ये है यूगम ने जोड़ा इलेक्टरोनों का अत्रिक्स पड़े वे दो हैं तो कुल कक्षक कितने हो जाए में 3 कफ्ते हैं वाफी बिचे होगे इसलिए तो संकरन् क्या हो जाएगा PR ë所以呢 सही उस्तर क्या होगा चुंसके नम्बर 15 पे नीम लिखित में कोनसा एक योगिक अस्तित्व में नहीं है, याद कर लेना इसे आप, इसमें क्या होगा सही उत्तर बताओ, बताओ कोनसा योगिक अस्तित्व में नहीं है, पंदरवे का सही उत्तर होगा V N e f 2 पंदरवे का सही उत्तर क्या होगा V N e f 2 नियोन डाई लूराइड ऐसा इसलिए होगा क्योंकि जो नियोन होता है N e e f 2 हमारा उत्तर आया है N e neon का आयनन एन्ठ पी बहुत ज़दे है आयनल विभव बहुत ज़ाद है इसमें से इलेक्ट्रोन का निकलना ही बहुत मुस्किल है इसलिए यह योगिक एसमभव है यह योगिक प्रकर्ति में नहीं पाया जाता है अब जल्दी से आप अच्छा स्क्रीन सॉट लो जल्दी से ले लिया बेटे स्क्रीन सॉट जल्दी स्क्रीन सॉट ले लिया अब आपको एक काम करना है कि मुझे कमेंट करके बताना है चैट बॉक्स से बाहर निकलो और कमेंट बॉक्स में जाओ कमेंट बॉक्स में आपको कमेंट करना है कि आपके कितने क्योस्टिन करें हमने 15 15 में से कितने क्योस्टिन आपके सही हुए है ठीक है बेटे, बस इतना काम करो, और अपनी मैनत और इमानदारी से पढ़ा ही करते रहो, किसी भी यूनिट को पढ़ना है, तो प्ले लिस्ट के अनुसार पढ़ो, हमने 12 का चले बस 28 नमंबर को पूरा कर दिया था, हर एक टॉपिक, हर एक क्योस्टनेंसी, आल्टी के सारे स पॉल्विसन आपको दे दिया गया है, हर एक टॉपिक को एक्स्प्लेइन किया गया है, बस आपको एक बात ध्यान रखनी है, कि आपको किसी भी यूनिट को पढ़ना है, तो प्ले लिस्ट के अकॉर्डिंग ही पढ़ना है, प्ले लिस्ट में जाओ और पढ़ो, स्पीड जैसी आपको अच्छी लगती है, उतनी स्पीड पर पढ़ो, ठीक है बेटें, तो थैंक यू बेरी मच पॉर वाचिंग इस वीडियो, ओके, बाई झाल